जनता की आवाज में आपका स्वागत है। मैं हूं आशीष पाराशर। पूरे देश में सबसे चर्चित विषय है कि आखिर JNU में हड़कंप क्यों मचा हुआ है और JNU का विषय सिर्फ जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय दिल्ली तक सीमित नहीं है, बल्कि पूरे देश में इस विषय को लेकर आग लगी हुई है। आखिर विश्वविद्यालय परिसरों में भारत विरोधी नारे किस तरह से लगे और क्या इसके पीछे की राजनीति और क्या इसके बाद की राजनीति ने करवट ली है कि पूरा देश आज JNU पर चर्चा कर रहा है। और आज हम भी चर्चा करेंगे इसी पर कि आखिर क्यों विश्वविद्यालयों में राजनीति घुस गई है या राजनीतिक लोग विश्वविद्यालयों को अपनी राजनीति चमकाने का अड्डा बनाना चाहते हैं। कार्यक्रम में यही चर्चा करेंगे और जो लोग मेरे साथ बने रहेंगे मैं उनका परिचय यहाँ पर करवाना चाहूँगा। हमारे साथ हैं राकेश मीणा एनएसयूआई से हैं, विजय स्वामी जी सीपीआईएम से हैं, के के हरितवाल साहब हैं कांग्रेस से हैं, हिमांशु शर्मा है ग्राहक पंचायत से जुड़े हुए हैं, राजेश महर्षि जी हैं सीनियर एडवोकेट हैं और अध्यक्ष हैं बार काउंसिल राजस्थान बार काउंसिल के, नरसी किराड़ हैं प्रवक्ता है एनएसयूआई के, विष्णु चेतानी है भारतीय जनता पार्टी से जुड़े हुए हैं, गुमान सिंह है सामाजिक कार्यकर्ता हैं, शंकर गोरा हैं ABVP के प्रदेश सह मंत्री हैं। सबसे पहले हरितवाल साहब आपसे ही शुरू करूंगा मैं। सबसे पहले कैंपस से अगर राष्ट्र विरोधी आवाज उठती है, भारत के टुकड़े करने की आवाज लगाई जाती है, तो क्या ऐसे कैंपस को भारत में स्वीकार्यता मिलेगी?
मेरा मानना व्यक्तिगत रूप से और पार्टी का मानना भी, मैं समझता हूं कि कैंपस से अगर कोई राष्ट्र विरोधी आवाज उठती है तो उसको किसी स्तर पर भी स्वीकार नहीं किया जा सकता। लेकिन उस बात के कारण किसी इनोसेंट पर्सन को निशाना बनाकर उसको अगर हतोत्साहित किया जाएगा या उसको किसी प्रकार से हैरेस किया जाएगा तो ये भी किसी के बर्दाश्त के काबिल नहीं होगा। कोई आदमी जिसके कारण ये मुद्दा है वो वहाँ JNU का प्रेसिडेंट है, इलेक्टेड आदमी, इलेक्टेड आदमी के लिए अगर इस प्रकार का व्यवहार होगा
क्या हरितवाल साहब, क्या इलेक्टेड आदमी भारत विरोधी नारे लगा सकता है?
नहीं, अगर नारे लगाएं तो सजा भुगतनी चाहिए।
लेकिन क्यों आपके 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 राहुल गांधी वहां पहुंचते हैं?
क्यों नहीं पैसा? आप मीडिया के, आप मीडिया के लोग हैं, किसी में मीडिया के किसी क्लिप में उसके नारे लगाते हुए दिखाया गया? अगर आप कोई मीटिंग कर रहे हैं, उस मीटिंग में आके, मोदी जी की मीटिंग में आके या वसुंधरा जी की मीटिंग में आकर कोई पांच आदमी राष्ट्र विरोध के नारे लगाएगा तो क्या मोदी जी और वसुंधरा जी को गिरफ्तार करेंगे? दूसरी बात, उस बात को छोड़िए, राष्ट्र मुद्दा जो है, अब आज राजस्थान विश्वविद्यालय के गेट पर कोई छात्र संगठन प्रदर्शन करता है, दूसरा छात्र संगठन के कुश्ती लड़ने के लिए तैयार है। ये क्या हो रहा है, कहाँ ले जाना चाहते हैं?
यही तो यही तो हम आप राजनीतिक दलों से हरितवाल साहब, यही तो आप राजनीतिक दलों से पूछ रहे हैं हम।
कोई गुंडे बदमाशों का देश है। आप सत्ता का दुरुपयोग करने वालों से पूछिए, मुझसे नहीं, जो सत्ता का दुरुपयोग करके पुलिस के पीछे खड़े होके पुलिस को अपना साथी बना के संगठ साथी संगठनों को निष्काम करने की कोशिश की जा रही है, उसकी मैं इस मंच के जरिए भर्त्सना करता हूं।
आप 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 बचना कर रहे हैं, लेकिन स्वामी जी, विजय स्वामी जी आपके पास आ रहा हूँ। आपका आपका जो विचारधारा है वो तो उस पूरे कैंपस पे हावी है, और अभी भी जब पहला पहला बयान आया है तो आपके नेताओं का बयान आया है कि वहां पर ऐसा कुछ भी नहीं हुआ और वहां वो कोई घटना नहीं हुई है। आपके नेताओं ने बहुत स्पष्ट रूप से कहा है ये, और समर्थन भी किया है कुछ लोगों ने।
सर एक बात मैं आपको स्पष्ट रूप से कहना चाहता हूँ, अगर विचारधारा हावी है तो इसका मतलब ये थोड़ी है कि, कि वहाँ के छात्र नेता को षड्यंत्र रूप पूर्वक वहाँ फंसा देंगे, पूरी यूनिवर्सिटी को, पूरी यूनिवर्सिटी को उसमें बदनाम कर देंगे?
लेकिन क्या विचारधारा क्या विचारधारा भारत के टुकड़े कराने के नारे लगाने की आजादी देती है कश्मीर के?
बिल्कुल नहीं देती। कोई भी, आप जितनी डिबेट हो रही है पिछले 10-12 दिनों से आप देख लीजिए, कोई भी राजनीतिक दल जो नारे उठे हैं कोई भी उसका समर्थन नहीं कर रहा। विरोध हो रहा है सिर्फ और सिर्फ इनोसेंट लोगों को गिरफ्तार करने का और पूरी यूनिवर्सिटी को बदनाम करने का, इसका विरोध हो रहा है। नारे लगाने के पक्ष में कोई भी नहीं है।
क्या उस यूनिवर्सिटी, राजे मैं नरसी आपके पास आ रहा हूं, क्या वो यूनिवर्सिटी जिस यूनिवर्सिटी की बात की जा रही है, जिस पर जिस यूनिवर्सिटी की बात कर रहा हूं जिस पर सरकार का सबसे ज्यादा पैसा खर्च होता है, उस उस कैंपस में ये हो रहा है, और वो कैंपस देश से बाहर कोई प्रतिभाएं नहीं दे रहा है, कोई इतना बड़ा भी वो अभी आज अगर आंकड़े निकालेंगे तो भारत का नाम ऊंचा करने वाले लोगों में और कैंपस के लोग हैं जहां पर सरकार बहुत कम पैसा खर्च करती है।
निश्चित तौर पर निश्चित तौर पर निश्चित तौर पर यह बहुत निंदनीय घटना है, लेकिन मैं ये कहना चाहता हूं कि इस सबसे पहले ये जांच पता करना पड़ेगा कि जो उमर खालिद और वो जो मास्टरमाइंड थे, सेंटर में बीजेपी की सरकार है, अभी तक वो लोग क्यों गिरफ्तार नहीं हुए? एक आपने वो वहां के प्रेसिडेंट को अरेस्ट कर लिया, कोई सबूत आज आपको कोर्ट में पेश करना था, आज आपने पेश क्यों नहीं किया? ये कांग्रेस पार्टी इसने देश की एकता अखंडता को बनाए रखने के लिए अपने खून से सींचा है। ऐसे लोग ये हमें ये सर्टिफिकेट ना दे कि हम देशद्रोही हैं या हम देशभक्त हैं, लेकिन हम आपसे कहना चाहते हैं जिन लोगों ने नारेबाजी की है,
नरसी नरसी आज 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 उमर खालिद के आज उमर खालिद के पक्ष में लोग ये कहते कह रहे हैं, आज कहना शुरू कर दिया है लोगों ने कि उमर खालिद को इसलिए फंसाया जा रहा है कि वो अल्पसंख्यक है।
नो, ये गलत बात है। चाहे हिंदू हो, मुसलमान हो, सिख हो, ईसाई हो, जो भारत देश की एकता अखंडता को तोड़ने की बात करेगा, जो इस भारत देश के खिलाफ नारेबाजी करेगा, पाकिस्तान जिंदाबाद नारे करेगा,
ये ये बयान आपके नेता ने पहले दिन क्यों नहीं दिया?
उन्होंने कहा वो, वो
उन्होंने पहले दिन ये नहीं कहा था।
पहले दिन उनको ये पता नहीं सच्चाई क्या थी, जैसे ही सच्चाई का सामना पता लगा वो गए तुरंत। सबसे पहले जाने वाले लोग राहुल गांधी जी हैं, वो छात्रों के बीच में गए।
बिना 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 सच्चाई का पता किए सिर्फ राजनीति चेहरा दिखाने के लिए वो कैंपस पहुंच गए।
नहीं, उन्होंने सारी सच्चाई पता करी कि निर्दोष उसको फंसाया जा रहा है। कन्हैया लाल, आप एक बार सबूत दीजिए ना, आपने कोर्ट में क्यों एविडेंस पेश नहीं किया? आपके पास सबूत होने चाहिए, सारी सरकार आपके पास है। ये सिर्फ सिर्फ आशीष जी, मैं आपको बता देना चाहता हूं, ये सारा एक माहौल जो देश में जो ये बेरोजगारी, ये कल से जो सत्र चलने वाला है, इसका ध्यान भटकाने के लिए ये एक बहुत बड़ी साजिश है और ये मोदी सरकार इसमें माहिर है ध्यान भटकाने में।
देखिए सुप्रीम कोर्ट ने जमानत नहीं दी है अभी तक।
आपको बता देना चाहता हूं, इसके पीछे बहुत बड़ी साजिशें हैं और जो लोग देश को तोड़ना चाहते हैं आप उसे अरेस्ट करो ना।
चलिए चलिए विष्णु जी, क्या साजिश रच रहे हो आप? ये कह रहे हैं आप साजिश रच रहे हो इसके पीछे।
मुझे लगता है कि बिल कबूतर बिल्ली को सामने देखकर आंख बंद कर लेता है कि शायद खतरा टल गया। इस भूमिका में मेरे कांग्रेस के और एनएसयूआई के मित्र हैं।
पूरी दुनिया ने मीडिया पर देखा है और कैमरा कभी झूठ नहीं बोलता, सामने भी कैमरा चल रहा है, कैमरा झूठ नहीं बोलता। जिस प्रकार के नारे लगे और जिस कार्यक्रम में जाकर उसे कन्हैया को इनोसेंट बताने की कोशिश हो रही है, जिस प्रकार के नारे वहां लगे उस कार्यक्रम की अनुमति नहीं थी और कार्यक्रम की अनुमति के संबंध में भी वहां के वाइस चांसलर का बयान आया है कि पहले कार्यक्रम की अनुमति जारी की गई, लेकिन जब ये सूचना मिली कि उसमें अफजल के पोस्टर वहां पर आ, आ रहे हैं तो कार्यक्रम की अनुमति रद्द की गई। जिस कार्यक्रम की अनुमति कैंपस में नहीं थी उस कार्यक्रम में जाकर वो भाषण दे रहा है और फिर अपने आप को इनोसेंट बता रहे हैं, जहां भारत की देश के टुकड़े करने की बातें हो रही है। मुझे तो आश्चर्य हो रहा है कि एक राजनीतिक दल जिसने 60 साल इस देश पर शासन किया है, उसके
पर वो तो अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता कह रहे थे पहले दिन।
मैं वही, मुझे आश्चर्य हो रहा है कि वो आखिर कौन सी दिशा में इस देश को, मुझे लगता है शायद वो कांग्रेस के बहादुर शाह जफर बनने का प्रयास कर रहे हैं। मैं उनको शुभकामनाएं देता हूं कि वो निश्चित रूप से कांग्रेस के बहादुर शाह जफर बने,
मैं आ रहा हूं हरितवाल जी आपके पास आ रहा हूं, पहले पहले मैं राजेश जी राजेश जी
क्योंकि इस देश की जनता इस देश को तोड़ने के प्रयासों को कभी समर्थन नहीं करेगी।
राजेश जी, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता।
और बाकी न्यायालय पर मुझे एक बात और लगती है इसमें आशीष जी, कि न्यायालय पर हम सबका विश्वास है कि नहीं है। अगर किसी को गलत फंसाया जाएगा तो दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा।
कृष्ण कुमार जी कुछ कह रहे थे, उसके बाद मैं दीपक स्वामी जी के पास आऊंगा। कृष्ण कुमार जी, क्या मैं एक बात कर रहा हूं, ये JNU, ये JNU में पहला किस्सा नहीं है।
JNU में, क्योंकि मैं छात्र राजनीति से पहले एनएसयूआई का प्रेसिडेंट भी रहा हूँ, दिल्ली विश्वविद्यालय JNU के अंदर कई बार काम करने का मौका मिला है। मैं तो केवल इतना कहना चाहता हूँ कि जो ये विवाद चल रहा है वो तो चलो छोड़ो, आपके एक राजस्थान के लेजिस्लेटिव किसी पार्टी के प्रमुख के लिए कहते हैं उनको गोली मार देनी चाहिए। तो मैं पूछना चाहता हूं अपने इन भाइयों से जो ज्ञान चरित्र एकता की बात करते हैं, क्या यही सिखाया गया है इनको आज तक? ये कहा गया है कि दूसरा कुछ बोले तो गोली मार दो उसको। अगर उसने कहा है तो वो उसके ऊपर कार्रवाई क्यों नहीं हुई? उसके ऊपर कार्रवाई होती नहीं है और एक आध मीटिंग में उसको जेल में पांच दिन से लेके घूम रहे हो, उसको पब्लिक मार रही है, कोई जा रहा है वो मार रहा है, कोई बीजेपी का कोई आदमी वो मार रहा है, कोई एमएलए मार रहा है। इन दो तरफे बातों को बंद होना चाहिए।
क्या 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 हरितवाल जी, हरितवाल जी, क्या क्या आप कहते हैं कि कन्हैया निर्दोष थे?
कन्हैया निर्दोष हैं तो उनको माफी मांगनी चाहिए जिन्होंने कार्रवाई कर रहे हैं।
क्या छात्र संघ अध्यक्ष को पता नहीं क्या कार्यक्रम हो रहा है, Afzal Guru के पोस्टर लगाए जाते हैं क्या?
मैं आपको ये, मैंने आपको पहले भी कहा था, ये फिर कह रहा हूं, अगर कोई मुख्यमंत्री की मीटिंग के अंदर पांच आदमी अगर पाकिस्तान जिंदाबाद का नारे लगाते हैं तो उसके लिए मुख्यमंत्री दोषी होगी या नहीं होगी, आप स्वयं सोचिए।
चलिए मैं विजय जी आपके पास आ रहा हूं। जो विषय चल रहा है, जो विषय है, उस विषय में एक बात है कि ये JNU में पहली बार नहीं हुआ है, ये JNU में पहली बार सामने आया है। और सामने क्यों आया है, उसके पीछे बहुत बड़े कारण है, उसके पीछे कारण बहुत बड़े हैं। लेकिन JNU में चल रहा है, JNU नर्सरी बन चुका है,
किसका, किस बात का नर्सरी बन चुका है?
JNU नर्सरी बन चुका है जहां पर राष्ट्रद्रोह की बातें होती हैं।
क्या सबूत है आपका इसके पास?
JNU में लगे हैं, नारे लगे हैं, सबूत सबूत सबके सामने है। इससे इससे पहले भी हुआ है, इससे पहले भी एक एफआईआर दर्ज हुई थी, दो दो सैनिक थे उनको मारा था वहां पर JNU में एक कार्यक्रम में 2010 में, ये भी घटना वहां पर हुई है।
हमने तो पहली बार देखा, आपके पास, आपके पास क्या सबूत है आप बताइए। मैं उससे पहले एक बात का जवाब देना चाहता हूँ। हमारे ABVP के सम्मानीय साथी बोल रहे थे कि कैमरे कभी झूठ नहीं बोले जाते। पिछले दो दिन से पूरे इंडिया में दिखाया जा रहा है, पूरी दुनिया में दिखाया जा रहा है कि कैमरे को झूठ बुलाया गया है। जो वीडियो जिसके सबूत के बस बलबूते पर बस्सी साहब बोल रहे हैं कि हमारे पास सबूत है, उसको मैनिपुलेट किया गया है, पूरा दुनिया जान चुकी है। तो कैमरा झूठ बोल रहा है।
बस्सी पे कार्रवाई होनी चाहिए, बस्सी पे कार्रवाई होनी चाहिए।
बस्सी के खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए और जो भी इसके पीछे जो भी इसके पीछे लोग शामिल हैं उन सबको माफ़ी मांगनी चाहिए।
क्या क्या आप, आप अब आपका सच सामने आ गया तो आप मैनिपुलेशन कहेंगे इसे?
कन्हैया को तुरंत रिलीज़ किया जाना चाहिए। हम इसका इसके समर्थन में आए हैं।
क्या लेकिन स्वामी साहब अगर सच सामने आता है तो ये मैनिपुलेशन है।
मैं बार बार बोल रहा हूँ, अगर कहीं भी कोई एंटी नेशनल एक्टिविटी होती है उसका हम किसी भी तरह से समर्थन नहीं करते।
आप पहले कह रहे थे कि सच सामने लाइए, क्या पता नहीं था वहां Afzal Guru के पोस्टर, Afzal Guru की, Afzal Guru को जब फांसी दी गई, आइसा, Afzal Guru को जब फांसी दी गई, आइसा एसएफआई की सभा हुई थी।
असली कन्हैया ने उसका विरोध किया था, उसका वीडियो उसका वीडियो दिखाया गया है। कन्हैया ने उसका विरोध किया था। कन्हैया का उन लोगों से कतई संबंध नहीं है जो लोग इन, इस, इसमें इन्वॉल्व थे। उसने बाकायदा विरोध भी किया है, उसकी शिकायत भी करना चाह रहा था वो। सेकेंड डे उसको अरेस्ट कर लिया गया।
राकेश, क्या JNU कैंपस जो अभी विजय जी थोड़ा सा स्वीकार नहीं कर रहे हैं, लेकिन Afzal Guru को जब फांसी हुई थी तब भी, भी वहां शोक सभा की गई। क्या कैंपसों में, क्या कैंपसों में, क्या कैंपस, हम, हम कैंपसों से देना क्या चाह रहे हैं?
देखिए, इस मामले में मैं कहना चाहूँगा, नहीं देखिए, मैं ये इस मामले में कहना चाहूँगा कि JNU जवाहरलाल विश्वविद्यालय वो एक ऐसी संस्था है जहाँ पर हर छात्र, हर वर्ग का छात्र अपनी बात रख सकता है। वहाँ के जो हर पूरे देश से छात्र आते हैं और वहाँ अपनी बात रखते हैं। मैं ये कहना चाहूँगा कि षड्यंत्र पूर्वक JNU को ये लोग बंद करना चाहते हैं और उसमें ये कहना चाहते हैं कि जैसे राजीव गांधी अटल सेवा केंद्र को इन्होंने राजीव सेवा केंद्र का नाम बदलकर इन्होंने अटल सेवा केंद्र किया, क्योंकि ये विश्वविद्यालय कांग्रेस के कांग्रेस ने के नाम पे देश के प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू जो थे उनके नाम पे है, तो ये पूरे षड्यंत्र पूर्वक ये लोग इस संस्था को बंद करना चाहते हैं।
चलिए हिमांशु आपके पास आता हूँ। क्या, क्या आपका ग्राहक पंचायत और संघ वंग से भी आप जुड़े हुए हैं, संघ से भी जुड़े हुए हैं, क्या आपका ये हिडन एजेंडा है?
जी, बात यह है कि जिस तरीके के वो
आप हंसकर क्यों बोले, मतलब ये हिडन एजेंडा है?
नहीं, मैं आपको समझा रहा हूं कि जिस तरह के वहां नारे लगे गए, वहां नारे ये लगे गए कि भारत की बर्बादी तक जंग करेंगे, कश्मीर की आजादी तक दंग करें, जंग करेंगे।
अच्छा,
तो इस नारे के पीछे ये नारा कोई और लगा रहा है तो हमारा हिडन एजेंडा कैसे हो सकता है? नारा लगता है भारत के दस टुकड़े इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। तो क्या इस तरीके के अगर नारे लगते हैं तो उनको अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता की आड़ में स्वीकार किया जा सकता है? भारत कोई भी अधिकार, कोई भी मौलिक अधिकार एब्सोल्यूट नहीं है, हर अधिकार सब्जेक्ट टू सर्टेन रिस्ट्रिक्शंस है।
मुझे कुछ, कुछ नारे मुझे भी मेरे बैकग्राउंड में याद आ रहे हैं, हिंदुस्तान हिंदुओं का और हम वो मंदिर बनाएंगे, तो ये अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता में थे।
वो जो सारे नारे थे वो किसी परिप्रेक्ष्य में बोले गए थे, किसी बात के परिप्रेक्ष्य में बोले गए थे। हिंदू शब्द को किस तरह से इंटरप्रेट किया जा सक किया जाता है, यह संघ ने कई बार सामने रखा है कि हिंदू शब्द जो है वो जीने का तरीका है, आप उसको धर्म से मत लीजिए। और ये बात जो है ये संघ से नहीं, आप इस बात को समझिए, ये संघ से रिलेटेड नहीं है, ये भारतीय जनता पार्टी से रिलेटेड नहीं है, ये मुद्दा कांग्रेस से रिलेटेड नहीं है।
नहीं नहीं, मैं मैं सिर्फ एक बात पूछ रहा हूं, आप आपकी अभिव्यक्ति आपकी अभिव्यक्ति अलग है,
ये जो इशू है ये भारत की एकता और अखंडता से मिलता जुलता मुद्दा है, भारत की एक, एकता और अखंडता का मुद्दा है। इससे भारतीय जनता पार्टी को और कांग्रेस को और जितने भी राजनीतिक दल हैं उनको दूर रखना चाहिए और मिलकर सोचना चाहिए क्या इस तरीके के नारे लगाए जा सकते हैं।
लेकिन लेकिन मिलकर मिलकर नहीं सोचते। नरसिंह आपके पास आ रहा हूं क्योंकि मुझे लगता है कि सबसे पहले जब राहुल गांधी पहुंचे तो एजेंडा ये था कि देश भर में एक पक्ष शायद साथ में खड़ा हो जाएगा। असली राजनीति मुझे वहां नजर आती है।
बिल्कुल आप बिल्कुल इसको
छात्रों के मुद्दे छात्रों पर रहने दीजिए, ABVP एनएसयूआई के मुद्दे ABVP एनएसयूआई लड़ने दीजिए ना।
वो वहां इसलिए गए कि वहां जाके छात्रों की बात तो सुने कि आखिर मामला क्या है। हम आपसे माध्यम से कहना चाहते हैं, आपको धन्यवाद देना चाहते हैं कि आपने इस मसले पे आज जो डिबेट बुलाई है कि पूरा देश ये चाहता है कि जिन लोगों ने देश विरोधी वहां काम किया है, आपकी सरकार है, अब तक आपने उनको अरेस्ट क्यों नहीं किया? नौ लोग जो आइडेंटिफाई हो चुके हैं, उमर खालिद और जो भी लोग हैं उनको क्यों गिरफ्तार नहीं कर रहे? कांग्रेस पार्टी, बस मैं आपको बता देना चाहता हूं, ये भाजपा की सरकार की चाल है।
अच्छा अच्छा अच्छा, उमर खालिद, उमर खालिद, उमर खालिद के
भाजपा ये चाहती है कि हमको एक खिलाफ कर दे। भाजपा ये चाहती है कि इस मुद्दे पर कांग्रेस उसके साथ है, देश विरोधियों के साथ नहीं है। हम ये कहना चाहते हैं कि जो भी व्यक्ति देश विरोधी काम करेगा कांग्रेस के खिलाफ रही है और कांग्रेस पार्टी ने इस देश की एकता के लिए खून से इसको सींचा है, खून से इसको पाला है। जिस राहुल गांधी की दादी ने देश के लिए कुर्बानी दी, क्या वो देशभक्ति का सर्टिफिकेट इन भाजपा वालों से लेंगे? मैं आपसे पूछना चाहता हूं।
अच्छा अच्छा, फिर फिर JNU के सर्टिफिकेट कौन बांटेगा देशभक्ति के?
आप वीडियो सामने है, वीडियो सामने है, उनको अरेस्ट किया।
JNU के विष्णु जी, विष्णु जी,
मुझे, मुझे लगता है आशीष जी, मूल मुद्दा एक है कि JNU में जो नारे लगे वो नारे राष्ट्र विरोधी थे, उसका समर्थन कौन करता है, विरोध कौन करता है। मुझे लगता है कि उस मूल बात से भटकाने के लिए कभी कन्हैया को इनोसेंट बताया जाता है, कभी अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता की बात लाई जाती है।
विष्णु जी, एक बार आपको रोकूंगा, आपको रोकूंगा, आपको, आपको भी रोकूंगा, एक बार रोकूंगा, एक ब्रेक लूंगा, समय की सीमा है, ब्रेक के बाद तुरंत लौटता हूं वापस, ये चर्चा जारी रखते हैं।